नम्रता को सामने लाकर इलाही ने मांगी Jordan से डिवोर्स। Banduk Ki Nok Par Jordan Karega Divorce papers पर साइन। junooniyat के अपकमिंग एपिसोड में हम सभी देखेंगे इलाही नम्रता को Jordan के घर में लेकर आती है और सबको बताती है कि नम्रता Jordan की एक्स गर्लफ्रेंड है। यहाँ तक कि नम्रता और Jordan की एक बेटी भी है। इसके बाद इलाही सबसे बोलती है कि मुझे Jordan से डिवोर्स अभी चाहिए। इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी Jordan फुल ऑन एटीट्यूड और कॉन्फिडेंस के साथ बोलता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम आज भी मेरी पत्नी हो। तीस दिन जो तुमने मुझे दिए थे वो अभी तक पूरे नहीं हुए हैं। मैं Divorce papers पर साइन तो तब करूंगा जब तीस दिन पूरे हो जाएंगे। अब Jordan के दादाजी आते हैं, बंदूक की नोक पर Jordan से कहते हैं कि Jordan को आज ही Divorce papers sign करना पड़ेगा। Jordan फिर भी पीछे नहीं हटता है। अभी देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि क्या घर वालों के कहने पर बंदूक की नोक पर Jordan करेगा Divorce papers sign. आपका क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए और साथ ही टेलीविजन से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।